नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज उन्नीस फरवरी दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जन भागीदारी photography और videography प्रतियोगिता का दूसरा थीम हुआ लॉन्च। बागवानी महोत्सव में 7 फीट केले का घौद बन रहा मुख्य आकर्षण का केंद्र। पशुओं में खुरपक्का मुंहपक्का रोग नियंत्रण के लिए चलाए जा रहे टीकाकरण अभियान। दो से तीन दिनों में प्रदेश में बारिश की संभावना। बिहार की बेटी Neetu Chandra ने अमेरिका के टाइम्स स्क्वायर पर बिखेरा जलवा। दुनिया के 100 सबसे अमीर व्यक्तियों में भारत के इन धनवानों का नाम भी है शामिल। टेस्ट मैच में भारत की ऐतिहासिक जीत। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। AIESL में 100 पदों पर निकली भर्ती। एयरक्राफ्ट तकनीशियन और तकनीशियन के पदों पर एआई इंजीनियरिंग सर्विसेज लिमिटेड द्वारा भर्ती निकाली गई है। ये भर्ती कुल 100 पदों पर आई है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट A I S L dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 23 फरवरी 2024 है। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों की अधिकतम आयु सीमा 35 वर्ष निर्धारित की गई है। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को इसमें छूट दिए जाएंगे। भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं। जन भागीदारी photography और videography प्रतियोगिता का दूसरा थीम हुआ लॉन्च। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के अधीन बिहार संवाद समिति द्वारा आयोजित जन भागीदारी photography और videography प्रतियोगिता का दूसरा थीम लॉन्च हो गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी आईपीआरडी बिहार ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल एक्स के जरिए दी है। तो आपको बता दें कि 19 से 23 फरवरी तक का थीम प्रगति के पथ पर दिया गया है, जो 23 फरवरी शाम 6 बजे तक ही मान्य होगा। प्रगति के इस पथ पर थीम में आप बिहार सरकार की ऊर्जा, सड़क, ग्रामीण मुख्यमंत्री संपर्क योजना, घर तक पक्की नाली, गलियां और फूल से संबंधित वीडियो बनाकर या फोटो खींचकर अपलोड कर सकते हैं। इस प्रतियोगिता से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप state dot Bihar dot G O V dot in slash P R D Bihar पर संपर्क कर सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे नारद संग्रहालय के बारे में। नारद संग्रहालय भारत के प्रमुख संग्रहालयों में से एक है। यह संग्रहालय बिहार के नवादा शहर में स्थित है। ये वर्ष 1973 में नवादा के प्रथम जिला अधिकारी नरेंद्र पाल सिंह के प्रयासों से अस्तित्व में आया था। इस संग्रहालय की इमारत दो मंजिला है। इसके प्रथम तल में भारत के प्राचीन सिक्कों के विकास को प्रदर्शित किया गया है। भारत के प्रारंभिक सिक्का पंचमार्क से लेकर मुगल कालीन सिक्कों के क्रमिक विकास को संग्रहालय में देखा जा सकता है। सोनसागर से प्राप्त मौर्यकालीन हड्डी की कलाकृति, शुंगकालीन मृण मूर्तियां, मन के सीले एवं धातु निर्मित कलाकृतियों को संग्रहालय के दिगों में प्रदर्शित किया गया है।
KK Pathak ने इस वजह से March तक त्योहारों और छुट्टियों में भी स्कूलों को खोले रखने का दिया आदेश। प्रदेश के सभी जिला पदाधिकारियों को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव द्वारा पत्र लिखा गया है। इस पत्र के जरिए उन्होंने बताया है कि स्कूल के बेंच और डेस्क की खरीद की जा रही है, ये सभी सही गुणवत्ता के हैं या नहीं इसकी जांच करें। साथ ही सरकारी स्कूलों में अन्य मेंटेनेंस के कार्य भी किए जा रहे हैं। इस पत्र के जरिए KK Pathak ने आगे जिलाधिकारियों को निर्देश दिया है कि आगामी चुनाव की तैयारियों को लेकर सभी स्कूलों में काम तेज गति से पूरे करवाएं। साथ ही सभी जिलों में माध्यमिक विद्यालय और अधिकांश प्राथमिक विद्यालय में हो रहे जीर्णोद्धार का काम युद्ध स्तर पर करवाया जाए। वहीं सभी जिले के विद्यालय में पर्याप्त बेंच डेस्क लगाए जाने की बात भी सामने आई है। इसके लिए 900 करोड़ रुपए भी भेजे गए हैं। सभी कार्यों को 31 March तक पूरे करने के आदेश दिए गए हैं और कहा गया है कि सभी डीएम अपने जिला शिक्षा पदाधिकारी को विद्यालय अवकाश के दिनों में भी विद्यालय परिसर खुलवाना सुनिश्चित करें। बिहार के कई जेलों में छापेमारी की खबर आई सामने। रविवार के दिन बिहार के कई जेलों में ताबड़तोड़ छापेमारी की खबर सामने आई है। मिली जानकारी के मुताबिक ये छापेमारी patna के बाढ़ उपकारा समेत सासाराम, छपरा व अन्य जेलों में हुए हैं। हालांकि अभी तक इन जेलों में किसी भी तरह के संदिग्ध सामान की बरामदगी की खबर सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि एसडीएम शुभम कुमार के नेतृत्व में patna के बाढ़ उपकार में छापेमारी की गई है, जहां पर छापेमारी के दौरान पुलिस की टीम भारी संख्या में पहुंची थी, जहां सभी कैदी वार्डों की तलाशी हुई। आरा जेल में भी छापेमारी के दौरान बताया गया है कि अभी तक किसी भी प्रकार के कोई संदिग्ध सामान या आपत्तिजनक वस्तु बरामद नहीं किए गए हैं। बिहार सरकार श्रमिकों के बच्चों को engineering और मेडिकल की पढ़ाई के लिए देगी फीस। मजदूरों के हित में सरकार द्वारा कई योजनाएं चलाई जाती हैं, लेकिन जानकारी के अभाव से कई बार ये श्रमिक इन योजनाओं से वंचित रह जाते हैं। पंजीकृत श्रमिकों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य और सामाजिक सुरक्षा से जुड़े दर्जन भर से अधिक योजनाएं श्रम विभाग के बिहार भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के द्वारा चलाए जा रहे हैं। पूरे राज्य में पच्चीस दशमलव दो एक लाख श्रमिकों का पंजीकरण किया जा चुका है, जिसमें patna की बात करें तो यहाँ से दो दशमलव पाँच एक लाख श्रमिक पंजीकृत हैं। वहीं muzaffarpur में एक दशमलव दो दो लाख श्रमिक पंजीकृत हैं। बात करें पश्चिम चंपारण की तो यहाँ से एक दशमलव छह एक लाख श्रमिक पंजीकृत किए गए हैं। पंजीकृत श्रमिकों को सरकार द्वारा कई फायदे दिए जाते हैं। इनके बच्चों को आईआईटी, आईआईएम और एम्स जैसे संस्थान में दाखिला होने पर पूरा ट्यूशन फीस देने का प्रावधान भी किया गया है। श्रमिकों के बच्चों का यदि बीटेक में दाखिला होता है तो उन्हें बीस हजार रुपए, वहीं सरकारी पॉलिटेक्निक, नर्सिंग या इसके समकक्ष डिप्लोमा कोर्स के लिए दस हजार रुपए और आईटीआई जैसे संस्थान के लिए पांच हजार रुपए दिए जाएंगे। बागवानी महोत्सव में सात फीट केले का घौद बन रहा मुख्य आकर्षण का केंद्र। कृषि विभाग बिहार कृषि अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए लगातार प्रयास कर रहा है। इसी प्रयास के तहत patna के गांधी मैदान में बागवानी महोत्सव का आयोजन किया गया। इस महोत्सव के दौरान सात फीट का केला घौद हर किसी के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ था। इस केले के अलावे पांच किलो के मूली, गुलाबी, पीले और उजले रंग के गोभी भी सबको अपनी तरफ आकर्षित कर रहे थे। सात फीट के केले के इस घौद को sitamarhi के बिसनपुर रति गांव के रहने वाले किसान सुरेंद्र सिंह कुशवाहा लेकर आए थे। इस केले का नाम कलस्थानी बरहरी केला है। इन्होंने बताया कि इस केले की खेती एक बीघा में करने पर सत्तर से अस्सी हजार रुपए लागत आती है और तीन से चार लाख रुपए की कमाई होती है। इस केला घौद को अठारह सौ से लेकर दो हजार में बेचते हैं। इसमें तीस से चालीस दर्जन केला निकलता है। जो भी किसान इस केले की खेती कर आमदनी करना चाहते हैं वे इनके गांव में आकर बीज ले सकते हैं। एक बीज सौ रुपए में मिलता है। इस केले की खेती के लिए दोमट मिट्टी सबसे अच्छी मानी जाती है। बिहार की बेटी नीतू चंद्रा ने अमेरिका के टाइम्स स्क्वायर पर बिखेरा जलवा। म्यूजिकल प्ले उमराव जान अदा के ट्रेलर की शूटिंग के दौरान अमेरिका के टाइम्स स्क्वायर पर बिहार की बेटी नीतू चंद्रा श्रीवास्तव का जलवा देखने को मिला। इस दौरान नीतू चंद्रा अमेरिका की जमीन पर भारत के संस्कृति को बिखेरती दिखाई दे रही थी। इस दौरान उनके डांस मूव्स को देखने के लिए कई लोगों की भीड़ जमा हो गई। आपको बता दें कि इसका ट्रेलर ब्लू वेब एंटरटेनमेंट के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर भी रिलीज किया गया है। इस म्यूजिकल प्ले के ट्रेलर सूट को लेकर नीतू चंद्रा श्रीवास्तव ने कहा है कि ये मेरी जिंदगी का सबसे यादगार लम्हा है, जब टाइम्स स्क्वायर जैसे जगह से दुनिया की नजरें मुझे देख रही थी। मुझे खुद पर भरोसा था और मैंने कॉन्सेप्ट के साथ अपना हंड्रेड परसेंट देने का काम किया। उम्मीद करती हूँ ट्रेलर दुनिया भर के लोगों को पसंद आए और वह म्यूजिकल प्ले को देखने अमेरिका के विभिन्न शहरों में आए। पशुओं में खुरपक्का मुंहपक्का रोग नियंत्रण के लिए चलाए जा रहे टीकाकरण अभियान। राज्य में के प्रत्येक जिलों के गांव में घर घर जाकर पशुओं का खुरपक्का मुंहपक्का रोग के विरोध निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है ताकि गाय भैंस को इस तरह के रोग से बचाया जा सके। इसकी जानकारी आईपीआरडी बिहार ने भी अपने सोशल मीडिया के आधिकारिक हैंडल पर एक्स पर शेयर की है। L H N D C P के तहत राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के अंतर्गत राज्य के सभी जिलों में एफ एम डी टीकाकरण चलाए जा रहे हैं। कार्यक्रम की विशेष जानकारी निकटवर्ती पशु चिकित्सालय या संबंधित जिला पशुपालन कार्यालय, पशु उत्पादन संस्थान बिहार patna के दूरभाष संख्या शून्य छह एक दो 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 छह शून्य चार नौ से प्राप्त की जा सकती है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे निरुपमा पांडे के बारे में। विंग कमांडर निरुपमा पांडे एक भारतीय पर्वतारोही हैं। वे 25 मई 2011 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली बिहार की पहली व्यक्ति हैं। निरुपमा फ्लाइट लेफ्टिनेंट निवेदिता चौधरी और फ्लाइट लेफ्टिनेंट राधिका शर्मा वाली पहली महिला आईएफ टीम का हिस्सा थी। उनकी अन्य चढ़ाई में लेह में माउंट स्टोक कांगरी और माउंट गोलब कांगरी, गढ़वाल में माउंट कामेट और माउंट अभिगैमीन और लद्दाख में माउंट सेसर कांगरी, माउंट त्रिशूल 7120 मीटर गढ़वाल और माउंट मनरिंग 6593 मीटर शामिल है। अगस्त 2011 में बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराने के लिए patna के स्क्वाड्रन लीडर निरुपमा पांडे को सम्मानित किया था। उन्हें बिहार सरकार द्वारा अति विशिष्ट खेल सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है।
चुनाव की तैयारियों की समीक्षा करने बिहार पहुंची चुनाव आयोग की टीम का ये होगा कार्यक्रम। चुनाव आयोग की पूरी टीम आज मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार के नेतृत्व में बिहार आने वाली है। चुनाव आयोग की यह टीम बिहार के लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों का जायजा लेगी। बता दें कि चुनाव आयुक्त अनूप पांडे बता दें कि चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल सहित चुनाव आयोग के वरिष्ठ पदाधिकारी भी इस टीम में शामिल रहेंगे। ये टीम बिहार में तीन दिवसीय दौरे पर आई है। इस दौरान बिहार और झारखंड के चुनाव पदाधिकारी के साथ 19 फरवरी को बैठक होगी। वहीं राज्य के मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों, बिहार सरकार के आला अधिकारियों और जिलों में तैनात जिला अधिकारी सह निर्वाचन पदाधिकारी और पुलिस अधीक्षक के साथ चुनाव की तैयारी को लेकर 20 और 21 फरवरी को बैठक होने वाली है। मुख्य चुनाव आयुक्त समीक्षा बैठक की पूरी जानकारी लेंगे। इसके बाद मीडिया से भी चुनाव आयोग की टीम इक्कीस फरवरी को बात करेगी। आखिरी रणजी 2024 में बंगाल से बिहार को मिली हार। बिहार रणजी 2024 के आखिरी मैच में बुरी तरह से हार गया। बता दें कि बंगाल ने एक पारी और 204 रनों से एलिट ग्रुप में सातवां मैच खेल रही बिहार को हरा दिया। बिहार की टीम पॉइंट टेबल में पीछे होने की वजह से एक बार फिर से प्लेट ग्रुप में जा सकती है। फ़िलहाल बिहार की किस्मत गोवा और गुजरात के मैच पर टिकी है। आपको बता दें कि गोवा दूसरी पारी में गुजरात के खिलाफ लीड कर रही है। यदि गोवा को एक पॉइंट भी मिलता है तो ऐसे में एलिट ग्रुप से वापस प्लेट ग्रुप में मणिपुर के साथ बिहार भी पहुँच जाएगा। बता दें कि टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला बंगाल के कप्तान मनोज तिवारी ने लिया था। देश का सबसे बड़ा लॉ कॉन्क्लेव पटना में हो रहा आयोजित। 25 फरवरी को पटना के ज्ञान भवन में देश का सबसे बड़ा लॉ कॉन्क्लेव आयोजित होने वाला है। इस दौरान देश के जाने माने वकील और राजनेता सुब्रमण्यम स्वामी भी उपस्थित नज़र आएँगे। बता दें कि इस बात की जानकारी खुद सुब्रमण्यम स्वामी ने अपने सोशल मीडिया एक्स के ज़रिए दी है। पटना के लॉ पटना के लॉ प्रेप ट्यूटोरियल की तरफ़ से इस लॉ कॉन्क्लेव का आयोजन किया जा रहा है, जहाँ करीब पाँच हज़ार से भी अधिक लोग मौजूदगी दर्ज करवा सकते हैं, जिसमें लॉ के विशेषज्ञ और लॉ के विद्यार्थी भी शामिल हैं। दो से तीन दिनों में प्रदेश में बारिश की संभावना। 21 और 22 फरवरी को राज्य भर में हिमालय के पर्वतीय इलाके में एक चक्रवात टकराने के बाद इसका असर देखने को मिल सकता है, जिससे एक बार फिर से बारिश की संभावना हो सकती है। ऐसे में किसानों को मुख्य रूप से सतर्क रहने की सलाह दी जाती है। सतर्क नहीं रहने पर किसानों के फ़सल को भी नुकसान पहुँच सकता है। हालाँकि मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश में अधिकतम तापमान 26 से 28 डिग्री और न्यूनतम तापमान 14 से 16 डिग्री रहने की बात कही गई है। दुनिया के 100 सबसे अमीर व्यक्ति में भारत के इन धनवानों का नाम भी है शामिल। ब्लूमबर्ग बिलियनियर के दुनिया के 100 सबसे अमीरों की लिस्ट में भारत के कई अरबपतियों का नाम शामिल है। इस लिस्ट में पहले नंबर पर एलन मस्क ने अपनी जगह बनाई है। वहीं मुकेश अंबानी दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की लिस्ट में ग्यारहवें नंबर पर आए हैं। तेरहवें नंबर पर अदानी ग्रुप के मालिक गौतम अदानी का नाम शामिल है। इसके अलावा शिव नादर, इन्होंने सैंतीसवें नंबर पर अपनी जगह बनाई है। अजीज प्रेमजी, इन्होंने तिरपनवें नंबर पर अपनी जगह बनाई है। दिलीप सांघवी, साइरस पूनावाला और लक्ष्मी मित्तल क्रमशः सत्तरवें नंबर, बिरानवे नंबर और तिरानवे नंबर पर शामिल हुए हैं।
लकवा के मरीजों के लिए न्यूरो डेवलपमेंट टेक्निक कार्यशाला का आयोजन। patna के होटल रेड कारपेट कंकड़बाग में न्यूरो डेवलपमेंट टेक्निक पे एंड यूरिंग रिहैब डॉक्टर सूर्यशंकर कुमार के द्वारा एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें बिहार, कोलकाता, उत्तर प्रदेश, झारखंड से फिजियोथेरेपिस्ट मौजूद थे। इसमें रिसोर्स पर्सन के रूप में दिल्ली एम्स के न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर प्रभात रंजन, इन्होंने बताया कि न्यूरो डेवलपमेंट टेक्निक ऐसी पद्धति है जो कि लकवा के मरीज में उनके कार्य करने की क्षमता को बढ़ाता है। इस दौरान मुख्य अतिथि आईजीआईएमएस patna के फिजियो डिपार्टमेंट के head doctor Vinay Pandey, doctor Ratnesh Chaudhary, BCPO के academic incharge doctor Abhay Jaiswal, doctor Avinash Bharti, doctor Sachi Gunjan, doctor Sujeet, doctor Manjari, doctor Rohit शामिल थे। IGNOU में नए एडमिशन की बढ़ी अंतिम तारीख, री रजिस्ट्रेशन और नए एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय यानी IGNOU द्वारा बढ़ा दी गई है। इच्छुक अभ्यर्थी IGNOU की आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot in पर जाकर चलाए जा रहे ओडीएल या ऑनलाइन मोड से जनवरी सत्र 2024 के लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि 29 फरवरी 2024 तक IGNOU के विभिन्न कोर्सों में दाखिले की अंतिम तारीख बढ़ाकर बढ़ा दिए गए हैं। इससे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। गया में छापेमारी के दौरान नकली नोट छापने वाले दो लोगों की हुई गिरफ्तारी। दो लोगों को नकली नोट छापने के मामले में गया में गिरफ्तार किया गया है। इस दौरान इनके मशीन को भी जब्त कर लिया गया। आपको बता दें कि छापेमारी के दौरान भारी मात्रा में नकली नोट रविवार को पुलिस ने चेरकी थाना क्षेत्र के कुरवामा गांव में बरामद किए हैं। इस दौरान चार लाख तिहत्तर हजार के नोट बरामद किए गए, जिसमें पाँच सौ, दो सौ और पचास रुपए के नकली नोट शामिल थे। सभी नोटों को लोकसभा चुनाव के दौरान चलाने की तैयारी थी। हालांकि अभी तक इस नकली नोट छपाई मामले के मुख्य सरगना की तलाश की जा रही है। बता दें कि पुलिस ने ये छापेमारी गुप्त सूचना के आधार पर की थी। उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी का बदला नाम। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जानकारी मिली है कि पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी का नाम अब राष्ट्रीय लोक मोर्चा पार्टी हो गया है। उपेंद्र कुशवाहा ने इसे लेकर बताया है कि पहले हमारी पार्टी का नाम राष्ट्रीय लोक जनता दल था, लेकिन जब निर्वाचन आयोग में रजिस्टर्ड करने के लिए हम लोगों ने दिया तो उसके बाद राष्ट्रीय लोक मोर्चा के नाम से इसका रजिस्ट्रेशन हुआ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उपेंद्र कुशवाहा से सवाल किया गया कि वह बिहार में कितनी लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, तो उसके जवाब में उन्होंने बताया कि एनडीए गठबंधन के हम घटक दल में से एक हैं। एनडीए गठबंधन के नेताओं की बैठक में जो तय होगा उसी के अनुसार हम चुनाव लड़ेंगे। बिहार में 10 लाख नौकरी का खुद को क्रेडिट देते हुए तेजस्वी ने नीतीश पर बोला हमला। बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद तेजस्वी लगातार बिहार में लाखों नौकरियां देने का क्रेडिट खुद को दे रहे हैं। एक बार फिर से उन्होंने नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा है कि 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में 10 लाख नौकरियां देने के मेरे संकल्प पर मुख्यमंत्री कहते थे कि 10 लाख नौकरी देना एकदम असंभव है। मुख्यमंत्री कहते थे कि ये गुमराह करने वाली बात है।
कहाँ से देगा? कुछ पता है उसको? पैसा क्या आसमान से आएगा? पैसा क्या जेल से आएगा? ऐसे कुछ सेंस है? पैसा क्या ऊपर से आएगा? राज्य में तो पैसा नहीं है, लेकिन 9 अगस्त 2022 को मैंने उप मुख्यमंत्री बनते ही 15 अगस्त 2022 को patna के गांधी मैदान से इन्हीं मुख्यमंत्री से 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार की घोषणा करवाई। इन्होंने कहा कि नई पीढ़ी के लोग साथ आए हैं तो ये आपकी, आपको नौकरी देंगे। आगे तेजस्वी ने कहा कि उप मुख्यमंत्री के तौर पर ही सही, लेकिन हमने 4 लाख से अधिक नौकरियां दी और 3 लाख नौकरियां अंतिम चरण तक प्रक्रियाधीन करवा दी। जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी ने सभी सियासी दलों को बताया पलटू राम। जदयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता केसी त्यागी ने बिहार के सीएम नीतीश कुमार के बार बार पाला बदलने को लेकर बयान दिया है। अपने इस बयान के दौरान उन्होंने सभी सियासी दलों को पलटू राम करार दे दिया। उन्होंने बताया कि हम जो पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं सभी पलटू राम हैं, बीजेपी वाले भी पलटू राम हैं। कभी वो फारूक अब्दुल्ला की पार्टी से मिल जाते हैं तो फिर दो घंटे बाद वह महबूबा मुफ्ती की पार्टी के साथ हो जाते हैं। जनता भी पलटू राम है, कभी कांग्रेस, कभी बीजेपी, कभी राजद तो कभी जदयू को वोट देती है। दरअसल पॉलिटिकल सिस्टम ही अलट पलट का है और अगर रोटी को अल्टो पलटोगे नहीं तो खराब हो जाएगी। बीजेपी राष्ट्रीय परिषद ने लिया फैसला, बीजेपी में नहीं होगा अध्यक्ष पद का चुनाव। जून 2024 तक बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ही बने रहेंगे। दरअसल इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। भाजपा संसदीय बोर्ड ने लोकसभा चुनाव को देखते हुए ये फैसला लिया है। साथ ही अब बीजेपी में अध्यक्ष पद के लिए भी कोई चुनाव नहीं होगा। भाजपा राष्ट्रीय परिषद में यह भी प्रस्ताव आया है। साथ ही ये खबर भी सामने आई कि पार्टी में बड़े फैसले लेने के लिए जेपी नड्डा को अधिकृत किया गया है। बीजेपी में अध्यक्ष पद के लिए कोई चुनाव नहीं होगा, इसका प्रस्ताव अमित शाह द्वारा लाया गया है। इस प्रस्ताव के मुताबिक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा यह संसदीय बोर्ड द्वारा तय किया जाएगा। टेस्ट मैच में भारत की ऐतिहासिक जीत। राजकोट में चल रहे तीसरे टेस्ट मैच में भारतीय टीम जीत चुकी है। भारत ने इंग्लैंड को 434 रनों से हरा दिया। रोहित शर्मा की कप्तानी में हो रहे इस मैच में यशस्वी जायसवाल ने दोहरे शतक लगाए। अब तक हुए टेस्ट मैच में भारत की ऐतिहासिक जीत रही है। भारत द्वारा बनाए गए पाँच रनों का पीछा करते हुए इंग्लैंड की टीम 122 रन पर ही सिमट गई। भारत ने सीरीज में दो एक की बढ़त इस टेस्ट में जीत हासिल करने के लिए बना ली है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। अमृता बाजार पत्रिका का अठारह सौ इक्यानवे में दैनिक प्रकाशन शुरू हुआ था। भारत में उन्नीस सौ छियानवे में पहली बार कंप्यूटरीकृत रेलवे आरक्षण टिकट की शुरुआत हुई थी। 1630 में मराठा साम्राज्य के पहले शासक छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म जुन्नर में हुआ था। 19 फरवरी 1900 को भारतीय राजनीतिज्ञ बलवंत राय मेहता का जन्म हुआ था। 1930 में दक्षिण भारतीय फिल्म निर्देशक के विश्वनाथ का जन्म हुआ था। 19 फरवरी उन्नीस सौ उनचास में वैज्ञानिक पी बलराम का जन्म हुआ था। स्वतंत्रता सेनानी गोपाल कृष्ण गोखले का निधन 1915 में हुआ था। हिंदी के जाने माने प्रकाशक मुंशी नवल किशोर का निधन अठारह सौ पंचानवे में हुआ था। भारत के प्रसिद्ध विद्वान, समाजवादी विचारक, शिक्षा शास्त्री और देशभक्त नरेंद्र देव का निधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। फिल्म अभिनेता निर्मल पांडे का निधन 2010 में हुआ था। आज के दिन को छत्रपति शिवाजी महाराज जयंती के रूप में मनाया जाता है।
व्हाट्सएप को टक्कर देने वाले संवाद ऐप को लेकर डीआरडीओ ने दी जानकारी। डीआरडीओ द्वारा संवाद ऐप का सिक्योरिटी टेस्ट किया जा चुका है। टेस्ट करने के बाद इसे ट्रस्ट इंश्योरेंस लेवल चार के लिए क्लियर कर दिया गया है। Centre for development of telematics द्वारा इस ऐप को डेवलप किया गया है। इस ऐप को आप आईओएस और एंड्रॉयड दोनों ही प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको बता दें कि एक इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है जो भारत द्वारा विकसित किया गया है। ये ऐप सीधे व्हाट्सएप को टक्कर देगा। आपको बता दें कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स एक्स द्वारा डीआरडीओ ने इसका टेस्ट पूरा होने पर और टीएएल चार के क्लियर करने की जानकारी दी गई है। लेकिन बता दें कि अभी आधिकारिक रूप से इस ऐप को लॉन्च नहीं किया गया है, पर इसका वेब वर्जन मौजूद है जिसे एक्सेस किया जा सकता है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? ऑप्शन ए है नागालैंड, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है राजस्थान, ऑप्शन डी है पंजाब। इसका सही उत्तर है राजस्थान। बोइंग डिफेंस इंडिया यानी बीआईडी के प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन ए है दलजीत सिंह, ऑप्शन बी है निखिल जोशी, ऑप्शन सी है शांतनु झा, ऑप्शन डी है मनोज सिंह। इसका सही उत्तर है निखिल जोशी। आईएनएस जटायु किस केंद्र शासित प्रदेश में अपना नौसैनिक बेस बनाएगा? ऑप्शन ए है चंडीगढ़, ऑप्शन बी है लक्षद्वीप, ऑप्शन सी है जम्मू कश्मीर, ऑप्शन डी है अंडमान निकोबार। इसका सही उत्तर है लक्षद्वीप। मौर्य काल के इतिहास के मुख्य साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ऑप्शन ए है राजगीर, ऑप्शन बी है patna, ऑप्शन सी है कुम्हारार, ऑप्शन डी है गया। इसका सही उत्तर है कुम्हारार। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए धर्मपाल, ऑप्शन सी है महिपाल प्रथम, ऑप्शन सी है देवपाल, ऑप्शन डी है गोपाल। इसका सही उत्तर है धर्मपाल। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है हिमांशु वर्मा, रंजन कुमार, आयात खान, नवल किशोर झा, मोहम्मद जाकिर हुसैन, संघर्ष कुमार, अतीक खान, छोटू राजा, विद्यासागर, कुलदीप कुमार, विजय कुमार दास, बिट्टू कुमार, विजेंद्र सिंह, राजीव कुमार, शिवशंकर, रवि कुमार, राम, राजकिशोर महतो, नुन्नू, गोलू कुमार, शंकर मुखिया। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका पसंदीदा खेल क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।